नमस्कार साथियों, KeyFact में आप सभी का स्वागत है। उम्मीद करता हूं कि आप सभी लोग बेहतर होंगे। सभी सनातनी और राष्ट्रवादी भाई बहनों से अपील रहेगी कि इस चैनल को Subscribe करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा और अधिक से अधिक लोगों तक शेयर कर दीजिएगा। सभी को सुप्रभात, सुबह की राम राम। दोस्तों, Arvind Kejriwal को पिछले 10 साल में पहली बार दिल्ली में डर लगा है हार का। Arvind Kejriwal ने एक सर्वे कराया और सर्वे किस बात का कराया? सर्वे कराया कि जो अभी लोकसभा चुनाव हुए हैं, जिसमें सारी सीटें Congress के साथ अलायंस करने के बाद भी दोनों हार गए, Congress भी हार गई, आम आदमी पार्टी भी हार गई। उनमें से जहां जहां BJP जीती है विधानसभा वाइज, वहां के विधायकों की स्थिति क्या है। दिल्ली में 70 विधानसभा है, 70 विधानसभा में 18 विधानसभा पर Congress और आम आदमी पार्टी जीती, जिसमें 8 पर Congress जीती, 10 पर आम आदमी पार्टी जीती और 52 विधानसभा में भारतीय जनता पार्टी आगे रही। अब अलायंस के बाद की स्थिति है, समझिएगा, जब Congress और आम आदमी पार्टी मिल गई तब की स्थिति है। इसको लेकर के Arvind Kejriwal ने जो सर्वे कराया, उस सर्वे में 52 के 52 विधायकों का रिपोर्ट जो है वो निगेटिव आया। अब आप कहेंगे कि ये कौन सी बड़ी बात है? उन 52 विधायकों में जो वर्तमान मुख्यमंत्री हैं Atishi Marlena और जो सौरभ भारद्वाज हैं, कई सारे पोर्टफोलियो के मिनिस्टर, उनका भी नाम है। आम आदमी पार्टी में आम चर्चा चली कि भैया लगता है सर्वे के बाद टिकट कटेगा। जब इसको लेकर के मंत्रणा की आम आदमी पार्टी में Arvind Kejriwal ने या उनके जो भी लोग हैं उन्होंने, तो उन्होंने साफ-साफ कहा कि हमारा टिकट तो काट दो, साथ के साथ सौरभ भारद्वाज और Atishi Marlena का भी काट दो अगर परफॉर्मेंस की बात है तो। फिर एक कहानी चली इनके पार्टी के अंदर। कहानी क्या थी कि भैया Arvind Kejriwal जेल चले गए थे इसलिए काम नहीं हो पाया। कुछ विधायक और आए, मिले, उन्होंने साफ-साफ कहा कि देखिए फंड नहीं है, जो कुछ फंड मिलता है उससे काम नहीं हो पा रहा है और चुनाव लड़ने के लिए भी फंड नहीं है। तो तुरंत आनन फानन में Atishi Marlena ने क्या स्टेप उठाया उसके बारे में बात करेंगे। और 31 साल में पहली बार दिल्ली का जो रेवेन्यू डेफिसिट है वो बहुत बुरी स्थिति में चला गया, बहुत बुरी स्थिति में। 7000 करोड़ रुपया Arvind Kejriwal को अगर केंद्र सरकार देगी तो दिल्ली में जो योजनाओं का बजट है वो पूरा होगा। ये हुआ है 31 साल में पहली बार। यह है Arvind Kejriwal का दिल्ली मॉडल। लेकिन इन सब विश्लेषणों का मतलब क्या है? इन विश्लेषणों का मतलब जो है, इसके बावजूद भी अभी भी आम आदमी पार्टी दिल्ली में सरकार बनाने की स्थिति में है, सीटें भले घट जाएं। अभी भी BJP और Congress पार्टी ये सोचे कि वो सरकार बना रही है तो वो स्थिति अभी भी बन नहीं रही है आज के डेट तक। लेकिन अब के बाद जो मुद्दा मिल गया है भाजपा को और Congress को, अगर ये दोनों ने बढ़िया से भुना लिया तो ये मान करके चलिए कि Arvind Kejriwal दिल्ली की सत्ता से बाहर जा सकते हैं। भाजपा ने तो बहुत अच्छी प्लानिंग की है, भाजपा ने कपिल मिश्रा को लगा दिया है। कपिल मिश्रा के बारे में आप जानते ही हैं, भारतीय जनता पार्टी दिल्ली यूनिट के प्रदेश उपाध्यक्ष हैं, वीरेंद्र सचदेवा जी लगे हुए हैं। इसके अलावा साथ साथ रमेश बिधूड़ी, याद है ना संसद में जब एक सांसद महोदय की बहुत अच्छी तरीके से बखिया उखड़ी थी, वही रमेश बिधूड़ी, उनको भी लगा दिया गया। और भारतीय जनता पार्टी की कोशिश है किसी भी तरीके से दिल्ली को जीतना है, क्योंकि जो दिल्ली की कलेश है इसको खत्म करना है। अच्छा, Arvind Kejriwal के साथ निगेटिव चार पांच चीजें चल रही हैं। सबसे बड़ा निगेटिव क्या हुआ, एमसीडी में जीत करके सरकार बना ले। अब ये भी नहीं कर सकते कि देखो एमसीडी में भाजपा वाले हैं इसलिए सीवर लाइन साफ नहीं है। उसके बाद सौरभ भारद्वाज ने कई सारी बातें कही। सौरभ भारद्वाज ने कहा कि देखिए देश में सबसे अधिक फंड खर्च करने को दिल्ली के विधायकों को मिलता है। बात सही भी है, एक विधायक को एक साल में दिल्ली में 10 करोड़ रुपया मिलता है उसकी निधि का। जो सरकारी योजनाएं हैं फ्री ये वो चीजें उसको छोड़ दीजिए आप, 10 करोड़ एक विधायक को मिलता है, अब वो 15 करोड़ मिलेगा। मतलब पांच साल में एक विधायक को 75 करोड़ मिलेंगे। अब पहले 50 करोड़ मिलते थे, लेकिन ये विधायक काम नहीं गिनवा पा रहे हैं अपने, तो पैसा जा कहां रहा है? इसके बारे में Arvind Kejriwal के पास कोई जवाब नहीं है। तो आइए थोड़ी सी चीजें देखते हैं क्या क्या चल रहा है। न करिश्मा चला न सहानुभूति, Arvind Kejriwal के सामने अब दिल्ली बचाने की चुनौती। देखिए ये लोग जेल गए, जेल से छूटे। कब छूटे Arvind Kejriwal जेल से? ठीक उस समय छूटे जब लोकसभा चुनाव चल रहा था। सुप्रीम कोर्ट ने छोड़ दिया, कहा नहीं नहीं बहुत बड़े नेता, महान नेता हैं, और महान नेता बाहर आए, बुरी तरीके से हारे। इनको क्या लगा था कि मैं इतना महान नेता हूं कि जेल जाने की वजह से लोग BJP से नाराज हो जाएंगे और लोकसभा में मुझे जिता देंगे। लेकिन पोल कलई तब खुल गई जब आम आदमी पार्टी और Congress ने आपस में गठबंधन कर लिया। दिल्ली की जनता ने दोनों को उठा करके रिजेक्ट कर दिया। वो तब रिजेक्ट किया सात के सात सीटों पे, हालांकि 2014-2019 में भी रिजेक्ट किया था, तब किया जब पूरे देश में BJP की सीटें घट रही थी। उत्तर प्रदेश में बगल में घट गई, हरियाणा में बगल में लोकसभा चुनाव में घट गई, तब भी दिल्ली से सीटें नहीं घटी। खैर आगे बढ़ते हैं।
दिल्ली विधानसभा की बावन विधानसभा सीटों पर हार गई आप, आतिशी भी नहीं बचा पाई घर। पूरी लिस्ट एक बार लिस्ट देखेंगे उसके बाद और समझ में आएगा। मंत्री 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 आतिशी, सौरभ भारद्वाज और गहलोत। अच्छा, ये तीनों मुख्यमंत्री बनने के रेस में थे केजरीवाल के इस्तीफे के बाद, तो इसमें से एक बनी गई आतिशी। चुनाव आयोग ने बुधवार को दिल्ली की सात लोकसभा सीटों के अंतर्गत आने वाली सभी विधानसभा पर पड़े मतों के आंकड़े जारी कर दिए। आंकड़ों के मुताबिक इस बार मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal के अलावा दो अन्य मंत्री गोपाल राय और इमरान हुसैन पर लोकसभा उम्मीदवार को बढ़त मिली है दो सीटों पर, केजरीवाल की जो सीट है उस पर और गोपाल राय की सीट पर, और एक और है इमरान हुसैन उसकी सीट पर बल्ली मारान से। अदरवाइज बड़े बड़े नेता हार गए। क्या हार गए? अपनी विधानसभा हार गए। तो सर्वे कराना जरूरी था। सर्वे में निकल करके आया कि ये विधायक साहब लोग जो हैं वो जाते ही नहीं है फील्ड में और काम ही नहीं करते हैं। तब इन विधायकों ने कहा कि देखो भैया सर्वे उर्वे तो कर लियो, हमारी रिपोर्ट निगेटिव आ गई है, पॉजिटिव आ गई, वो बात अलग है, लेकिन फंड नहीं हमारे पास, ना चुनाव लड़ने का फंड है और ना ही खर्च करने का फंड है। तुम कह रहे हो कि काम तेजी से दो महीने में करके दिल्ली का खत्म करो, कैसे करे काम? तो Atishi Marlena ने तुरंत कहा कि विधायकों का जो सालाना वो है मिलता है निधि, उसको पांच करोड़ बढ़ा दिया जाता है। किसको मूर्ख बना रहे हैं? पांच करोड़ बढ़ा तो दिया, क्या रिलीज भी हो जाएगा? क्योंकि बचा ही कितना है, अक्टूबर हो ही गया, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, तीन महीने में पांच करोड़ रुपया का कार्य योजना कहां से बना करके दे देंगे? तो ये एक बेवकूफ बनाने की स्थिति थी, एक बेवकूफ बनाने की तरकीब थी, और मुझे लगता है कि कुछ फंड वंड भी जुटा रहे होंगे, चुनाव लड़ना है ना भाई। अच्छा, ये स्थिति है। दक्षिणी दिल्ली में तीन सीटें आम आदमी पार्टी ने जीती, सात BJP ने जीती। विधानसभा वाइज समझिएगा इसको, लोकसभा का परिणाम है। पश्चिमी दिल्ली में भी वही हुआ। पूर्वी दिल्ली में भाजपा आठ जीती, आम आदमी पार्टी दो सीटें जीती। ठीक, तो ये छह दो आठ सीटों की स्थिति है इनके। अब आते हैं उत्तर पश्चिम में। उत्तर पश्चिम में नौ BJP जीती, एक Congress पार्टी जीती। चांदनी चौक में तीन Congress जीती, सात BJP विधानसभा जीती। नई दिल्ली में भी यही स्थिति थी, सात BJP ने जीता, तीन आम आदमी पार्टी ने जीता। उसके बाद पूर्वी दिल्ली में चलते, पूर्वी दिल्ली में छह सीटें जो थी वो BJP ने जीती, चार Congress ने जीती। इससे भी मजेदार था, जो तेरह आरक्षित सीटें हैं उसमें से दस BJP ने जीता और तीन, तीन आम आदमी पार्टी ने जीता। आप इसी से अंदाजा इनका लगा सकते हैं। ये तब था केजरीवाल जब जेल गए, मनीष सिसोदिया जेल गए, सत्येंद्र जैन जेल गए, ये लोग जेल गए, और जेल जाने के बाद इन लोगों ने जो प्रोपेगेंडा किया कि हमको फंसा दिया गया, सीबीआई यूज कर दी गई, ईडी यूज कर दी गई, गलत किया गया, हम शहीद हैं, हम महान हैं।
तब भी दिल्ली की जनता की सहानुभूति इनके साथ नहीं जुड़ पाई। तो चिंता की बात तो थी केजरीवाल को। अच्छा, दिल्ली में विधायक फंड बढ़ाने का ऐलान 10 से 15, 10 से किया गया 15 करोड़, आतिशी सरकार का बड़ा फैसला। ये सब कुछ लेटेस्ट में हो रहा है। ये फैसला हुआ हुआ था कि एक और रिपोर्ट आ गई। क्या रिपोर्ट आ गई? Delhi projected to slip into revenue deficit for first time in 31 years. ये कमा करके दिया दिल्ली को। दिल्ली में देखिए, दिल्ली में जो रेवेन्यू आता है वो बहुत आता है, हमेशा ये सरप्लस स्टेट रहा है, क्योंकि इसको बहुत सारी जगह तो खर्च नहीं करना होता, जैसे पुलिस पे, सुरक्षा पे, बहुत सारी चीजें जो केंद्र के हाथ में रहती हैं और वो पहले से केंद्र के हाथ में, बीच का जो कानून बदला उससे पहले से, ठीक। तो अब केजरीवाल के पास समस्या क्या है? केजरीवाल के पास समस्या यह है कि ये रेवेन्यू पे तो ध्यान दिए नहीं, बांटने पे ध्यान दे दिए और एक सरप्लस स्टेट को रेवेन्यू डेफिसिट में लेकर के चले आए। ये मॉडल है दिल्ली का। आप आजकल मॉडल की चर्चा होती है ना, योगी जी का bulldozer model, Gujarat model, Modi ji का शिवराज मॉडल, हेमंत बिस्वा शर्मा मॉडल, कर्नाटक मॉडल, हिमाचल मॉडल, सारे मॉडल की चर्चा होती है। तो ये दिल्ली मॉडल है और दिल्ली मॉडल की ये स्थिति है। अब समस्या जानते हैं क्या है? अरविंद भाजपा के साथ समस्या क्या है? भाजपा के साथ समस्या ये है कि मुखर नेता नहीं है जो Congress के नेता जिस तरीके से चीजें करते हैं उस तरीके से करने के लिए। कैडर वैडर तो ठीक है, लगातार चुनाव हारते रहे हैं, लोकसभा केवल जीतते हैं तो इतना भी बहुत मजबूत नहीं है, अब तो एमसीडी भी नहीं रही, ठीक है। अब इन सब बातों को मैं क्यों कह रहा हूं? क्योंकि Arvind Kejriwal के पास पेड वॉलंटियर का एक बहुत बड़ा गिरोह है। अभी देखा ना आपने, तीन सौ सैंतीस लोगों को निकाल करके बाहर किया हुआ, ऑक्सफोर्ड हार्वर्ड वाले लाखों लाखों सैलरी लेते थे। इसके अलावा और भी अलग अलग स्तर पे मोहल्ला क्लिनिक में इधर उधर लोगों को बैठा देना, बहुत सारे। उस कॉकस को, उस नेक्सस को तोड़ना होगा BJP को। जब तक BJP उस नेक्सस को नहीं तोड़ सकती है तब तक दिल्ली में सरकार बनाना मुश्किल होगा। दूसरी बात, जवाब देने वाले लोग चाहिए, हाजिर जवाब लोग चाहिए। जैसे कपिल मिश्रा बहुत बढ़िया नेता है, छूट दीजिए पूरा और घुमाइए उसको, हालांकि लगा दिया गया उनको काम पे। रमेश बिधूड़ी एकदम बहुत बढ़िया, जैसा Arvind Kejriwal की भाषा शैली है और रमेश बिधूड़ी जैसा नेता ही जवाब दे सकता है, क्योंकि BJP इससे पहले दो शरीफ नेताओं के साथ प्रयोग कर चुकी है दिल्ली के अंदर। डॉक्टर हर्षवर्धन के साथ बहुत पॉपुलर थे, बहुत सारी चीजें अच्छी थी, मुखर होकर के बोल नहीं पाते थे। दूसरी थी किरण बेदी, जिनको बाद में खुद ही BJP वालों ने रिजेक्ट कर दिया और बोला है कि पैराशूट कैंडिडेट है या दिल्ली में नहीं चलेगी। सांसदों की स्थिति यह है कि अपने अपने इलाके में ठीक ठाक एक्टिव रहे तो ठीक ठाक वोट निकाल लेते हैं, बाकी वोट तो लोकसभा में मोदी जी के नाम पे पड़ता है। तो ये ये वाला जो डिफरेंस है ना, इसको किसी न किसी तरीके से पाटना पड़ेगा। और केजरीवाल इस समय पूरे दिल्ली के अंदर सबसे कमजोर स्थिति में है। मैं आपको बता दूं, आप कह सकते हैं कि Arvind Kejriwal ने पूरी तरीके से दिल्ली में सरेंडर कर दिया है, समझ में नहीं आ रहा है पूरी पार्टी को कि करें तो क्या करें। अब बावन सीट के सर्वे का ही देख लीजिए, ये लोग तो चले थे कि काट देंगे टिकट इनका तो एंटी इनकम्बेंसी खत्म हो जाएगी, ये रिपोर्ट थी, एंटी इनकम्बेंसी खत्म हो जाएगी। एंटी इनकम्बेंसी खत्म होने वाली स्थिति में नहीं है, क्योंकि अगर आप एंटी इनकम्बेंसी के नाम पे टिकट काटेंगे तो फिर उसके बाद आपके बड़े-बड़े नेता भी उसमें फंसेंगे। अब फंसेंगे तो बगावत होगी, बगावत होगी तो पोल पट्टी खुलेगी। वैसे ही Arvind Kejriwal और उनके पार्टी के जेल जाने के क्रम में तीन विधायक इनका साथ छोड़ करके जा चुके हैं। सोचिए, जिस रिजर्व सीट पर कुलदीप कुमार को इन्होंने लोकसभा लड़ाने लड़ाया एक तरीके से, उस सीट पर भी ये जीत नहीं पाए। दलित बाहुल्य सीट पर सुरक्षित सीट, जो विधानसभा के अंदर सुरक्षित सीट होती है, उन पर भी कुलदीप के बावजूद भी ये नहीं जीत पाए। इससे एक साफ साफ और क्लियर क्लियर मैसेज है, अगर एक बढ़िया नेतृत्व तो मिलेगा दिल्ली के अंदर तो दिल्ली के लोग Arvind Kejriwal को छोड़ने के लिए तैयार हैं। अब दूसरी तरफ Congress की स्थिति देख लीजिए, Congress सात जीती, आठ जीती है, जो अट्ठारह बच गई उसमें से आठ जीती है। Congress दिल्ली के अंदर किसी भी तरीके से अपनी सीटों की संख्या 18 से 20 करना चाहती है। अगर Congress 18 से 20 कर लेती है और BJP 40 के आसपास चली जाती है तो दिल्ली में खेल और रोचक हो जाएगा। हालांकि BJP किसी के भरोसे नहीं जा सकती, क्योंकि अगर सीटों की कमी पड़ेगी तो ना Congress इनके साथ आकर के मिलने वाली है, ना आम आदमी पार्टी मिलने वाली है, खुद भी नहीं मिलेंगे, तो इनको पूर्ण बहुमत ही लाना पड़ेगा। लेकिन एक और मुसीबत जो है वो दिल्ली की तरफ बढ़ रही है Arvind Kejriwal के लिए। मायावती ने हरियाणा के अंदर कोलैबोरेशन करके चुनाव लड़ा, गठबंधन करके चुनाव लड़ा, और जैसे ही हरियाणा का रिजल्ट आया मायावती ने ऐलान कर दिया कि अब किसी भी पार्टी के साथ गठबंधन करके नहीं चुनाव लड़ना है, और साथ के साथ दिल्ली की 70 की 70 विधानसभा पे बसपा लड़ेगी। तो बसपा अगर लड़ी तो एक चीज मान करके आप चलिए, कि पूरा वोट कटेगा केजरीवाल का, और केजरीवाल और Congress पार्टी दोनों का दाव जो है वो मुस्लिम और दलित वोटों पे है दिल्ली के अंदर भी। तो खेल क्या होगा, तमाशा क्या होगा, ये देखने वाली बात है। लेकिन एक चीज मान करके आप चलिए कि Atishi Marlena की बेचैनी बढ़ गई है, क्योंकि दिल्ली हारेंगे तो सीएम आतिशी है, मत्थे ठिकरा इनके फूटेगा, जीतेंगे तो केजरीवाल की बल्ले बल्ले होगी। तो आतिशी की बेचैनी अपने आप ही देख ही रहे हैं कि बंगला मिलेगा मिलेगा मिलेगा, नहीं मिलेगा, निकाल दिया, फिर बंगले में घुस गया, ये सब हो रहा है। दोस्तों, होप ये विश्लेषण आप लोगों को पसंद आया होगा। बहुत सारे लोग इस समय जुड़े हुए हैं, सभी लोगों से आग्रह रहेगा कि वीडियो को अधिक से अधिक लोगों तक शेयर कर दीजिएगा व्हाट्सएप और टेलीग्राम के माध्यम से। अगर आपको एनालिसिस फैक्ट्स अच्छे लगते हैं तो चैनल के लिए कंट्रीब्यूट और डोनेट भी कर सकते हैं, उसके लिए नीचे स्क्रीन पे नंबर दिया हुआ है Paytm/PhonePe का। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, जय श्री राम।